हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है PS Online Classes में। आज हम लोग देखेंगे मध्यप्रदेश करंट अफेयर्स जो है नवंबर 2018 का पार्ट वन। अभी तक आपने तीन पार्ट देखे थे जो थे अक्टूबर 2018 के। ये नवंबर का फर्स्ट पार्ट है। इसमें मध्यप्रदेश के मोस्ट इंपॉर्टेंट जो भी इवेंट हुए, घटनाएं हुई, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए गए हैं। अगर आपको ये पसंद आते हैं तो प्लीज़ जुड़िए हमारे चैनल से, PS Online Classes से। चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो पहले क्वेश्चन में बोला गया है कि मध्यप्रदेश हाई कोर्ट के अभी हाल ही में 24 में चीफ जस्टिस किसको नियुक्त किया गया। इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A R S Vishwakarma, option number B S K Seth, option number C Pushpendra Kaurav, option number D P C Sharma. इसका राइट आंसर है option number B S K Seth. अभी जो एक्टिंग चीफ जस्टिस थे मध्यप्रदेश हाई कोर्ट के एस के सेठ, इनको मध्यप्रदेश हाई कोर्ट का 24वां चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया। जो जस्टिस एस के सेठ हैं, इनका पूरा नाम है संजय कुमार सेठ। इनको जो राज्यपाल हैं मध्यप्रदेश की आनंदीबेन पटेल, ये जल्द ही चीफ जस्टिस पद की शपथ दिलाएंगी। और 1 नवंबर 2018 को जो मध्यप्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे हेमंत गुप्ता, इनको सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में पदभार की शपथ ली। इसके बाद मध्यप्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस एस के सेठ को नियुक्त किया गया। और इसकी थोड़ी डिटेल्स देखेंगे कि मध्यप्रदेश हाई कोर्ट है कहाँ पर, ये जबलपुर में है। और जो पहले चीफ जस्टिस थे मध्यप्रदेश हाई कोर्ट के, उनका नाम था एम हिदायतुल्ला, और ये रहे मध्यप्रदेश के 1 नवंबर 1956 से लेके 12 दिसंबर उन्नीस सौ अंठावन तक। और इसमें ऑप्शन नंबर सी दिया है पुष्पेंद्र कौरव, ये मध्यप्रदेश स्टेट गवर्नमेंट के एडवोकेट जनरल हैं। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड में बोला गया है कि इस वर्ष राष्ट्रीय दुष्यंत कुमार अलंकरण ये सम्मान है, ये किसको दिया जाएगा। इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A Akhilesh Bharti, option number B Girish Pankaj, option number C Narendra Kohli, option number D Ganga Prasad Gupt. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी नरेंद्र कोहली। जो दुष्यंत कुमार स्मारक पांडुलिपि संग्रहालय है, इसने इस वर्ष के लिए जो राष्ट्रीय दुष्यंत कुमार अलंकरण है, ये दिल्ली के नरेंद्र कोहली है, इनको चुना गया है, इनको सम्मानित किया जाएगा इस अवार्ड से। वहीं रायपुर के रहने वाले गिरीश पंकज को सुदीर्घ साधना सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। वहीं भोपाल के डॉक्टर गंगा प्रसाद गुप्त को आंचलिक भाषा सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। और ये सम्मानित किया जाएगा दुष्यंत कुमार जो स्मारक है, इसकी समिति के द्वारा इन लोगों को चुना गया है। और दुष्यंत कुमार जो संग्रहालय है ये भोपाल मध्यप्रदेश में है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया कि टीकमगढ़ जिले को विभाजित करके निवाड़ी मध्य प्रदेश का बावनवां जिला 1 अक्टूबर 2018 को गठित किया गया। तो सवाल में पूछा गया कि मध्य प्रदेश के जो निवाड़ी जिला है उसमें कितनी तहसील है। इसके लिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए चार, ऑप्शन नंबर बी तीन, ऑप्शन नंबर सी पाँच, ऑप्शन नंबर डी सात। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी तीन। टीकमगढ़ जिले को विभाजित करके जो नया जिला बनाया गया निवाड़ी मध्य प्रदेश का बावनवां जिला है, एक अक्टूबर 2018 को इसको गठित किया गया और इस जिले के अंतर्गत तीन तहसील आती हैं जिनका नाम है पृथ्वीपुर, निवाड़ी, ओरछा। इन तह, तीन तहसील को मिलाकर नया जिला जो बनाया गया वो निवाड़ी है। ये आप जो मैप देख रहे हैं ये टीकमगढ़ जिले का पुराना मैप है। जब निवाड़ी जिले को नहीं बनाया गया था उसके पहले टीकमगढ़ जिले में नौ तहसील हुआ करती थी, जो थी टीकमगढ़, बलदेवगढ़, खरगापुर, पलेरा, जतारा, मोहनगढ़, पृथ्वीपुर, ओरछा एंड निवाड़ी। अब जो नया जिला बनाया गया निवाड़ी, उसमें तीन तहसील इंक्लूड की गई हैं। वो कौन कौन सी हैं? वो ओरछा है, निवाड़ी है, पृथ्वीपुर। ये तीन तहसील निवाड़ी जिले में चली गई, बाकी बची हुई छह तहसील वो टीकमगढ़ जिले में है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ। इसमें बोला गया मध्य प्रदेश राज्य एथलेटिक्स अकादमी किस खिलाड़ी ने अभी चौंतीसवीं जो राष्ट्रीय जूनियर नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप हुई है रांची झारखंड में, वहां पर एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाते हुए स्वर्ण पदक जीता है। इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A Ankur Jain, option number B Devendra Shukla, option number C Avinash Kumar, option number D Pranay Khare. इसका राइट आंसर है option number C Avinash Kumar. Madhya Pradesh राज्य एथलेटिक्स अकादमी के खिलाड़ी हैं अविनाश कुमार। इन्होंने 6.84 मीटर की लॉन्ग जंप जो छलांग लगाकर चौंतीसवीं राष्ट्रीय जो जूनियर नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप है इसमें नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाते हुए स्वर्ण पदक जीता। और जो चौंतीसवीं राष्ट्रीय जूनियर नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप है ये रांची झारखंड में आयोजित की गई। जो मध्य प्रदेश राज्य एथलेटिक्स अकादमी है वो कहाँ पर है? ये भोपाल मध्य प्रदेश के में है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में बोला गया मध्य प्रदेश की वह कौन सी हस्ती है जिनको शिक्षा गौरव राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया। इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A Parul Pateria, option number B Arvind Singh Dungra, option number C Pratyansh Ranjan, option number D Mamta Tiwari. इसका राइट आंसर है option number A Parul Pateria.
मध्य प्रदेश भोपाल की पारुल पटेरिया को शिक्षा गौरव राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया। यह सम्मान उन्हें शिक्षा विकास केंद्र द्वारा आयोजित मूल्यांकन पर जो राष्ट्रीय सेमिनार था उसमें दिया गया। यह कार्यक्रम दिल्ली के नेशनल साइंस सेंटर में आयोजित किया गया था और जो पारुल पटेरिया हैं इन्होंने इससे पहले ग्लोबल टीचर अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ में बोला जा रहा कि अभी हाल ही में किस सीमेंट कंपनी ने घोषणा की है कि वह मध्य प्रदेश में 1000 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A ACC cement, option number B Indian cement, option number C UltraTech cement, option number D Ambuja cement. इसका राइट आंसर है option number B India cement. India cement Madhya Pradesh में 1000 करोड़ रुपए के निवेश से विनिर्माण संयंत्र लगाएगी। इंडिया सीमेंट के वाइस चेयरमैन और प्रबंध निदेशक हैं एन श्रीनिवास ने इसकी घोषणा की। और एन श्रीनिवास को आपने देखा होगा जो Chennai super king IPL team थी उसके ये ऑनर थे। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में बोला गया कि टीकमगढ़ जिले को विभाजित करके अभी जो निवाड़ी मध्य प्रदेश का नया जिला बनाया गया है, तो निवाड़ी जिला उत्तर प्रदेश राज्य के कितने जिलों से उसका बॉर्डर छूता है। इसके लिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए दो, ऑप्शन नंबर बी तीन, ऑप्शन नंबर सी एक, ऑप्शन नंबर डी चार। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए दो। टीकमगढ़ जिले से विभाजित करके जो नया बावनवा निवाड़ी जिला बनाया गया है, यह जिला उत्तर प्रदेश के दो जिलों के से इसका बॉर्डर छूता है और जिनके नेम है ललितपुर और झांसी। ये उत्तर प्रदेश के दो जिले हैं जो निवाड़ी जिले से बॉर्डर छूते हैं। और ये आप मैप देखेंगे, इसमें देखेंगे ये टीकमगढ़ जिला है जो येलो कलर में है, इसका इस हिस्से को निवाड़ी जिला बनाया गया और निवाड़ी जिला ये जो व्हाइट कलर का है ये ललितपुर जिला है, इसको छूता है। और यहाँ जो ये व्हाइट कलर का ये झांसी डिस्ट्रिक्ट पड़ती है उत्तर प्रदेश की, उसको ये टच करता है। तो टोटल दो जिलों को उत्तर प्रदेश के छूता है, ललितपुर और झांसी। क्वेश्चन नंबर एट्थ में बोला गया है मध्य प्रदेश के देवी सिंह का हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र की संबंधित फेमस हस्ती थे। इसके लिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए उर्दू लेखन से, ऑप्शन नंबर बी राजनीति, option number C sports, option number D संगीत। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी राजनीति। मध्य प्रदेश राजपुर जो बड़वानी जिले में है, यहाँ से चार बार के विधायक रह चुके देवी सिंह पटेल का छियासठ साल की उम्र में निधन हो गया। और उमा भारती जब मध्य प्रदेश सरकार की मुख्यमंत्री थी उस समय वो राजमंत्री के दर्जे पर भी रहे।
नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में बोला जा, जा रहा है मध्यप्रदेश के किस खिलाड़ी ने कॉमनवेल्थ गेम्स जो जूडो चैंपियनशिप है उसमें भारत के लिए अभी हाल ही में सोना जीता है। इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A Komal Jaiswal, option number B Devendra Bundela, option number C Poonam Sharma, option number D Varsha Varman. Question number ninth का राइट आंसर है option number C Poonam Sharma. Madhya Pradesh Bhopal के पैरा खिलाड़ी पूनम शर्मा जो 90% ब्लाइंड है, उसके बावजूद कॉमनवेल्थ जूडो चैंपियनशिप में भारत के लिए उन्होंने सोना जीता। यह चैंपियनशिप भारत के जयपुर शहर में जो राजस्थान में है वहां पर संपन्न हुई। पूनम ने फाइनल में 63 किलोग्राम भार वर्ग में जो कोमल जायसवाल है इनको फाइनल में हराकर गोल्ड जीता। और इस चैंपियनशिप में भारत की दो टीमें थीं, ए और बी टीमें। इसके अलावा 14 देशों के प्लेयर्स भी हिस्सा लिया था। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेंथ में बोला जा रहा है, ये भी निवाड़ी जिले से संबंधित है और ये निवाड़ी जिला नया बावनवा जिला बनाया गया। इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आने के चांसेस हैं आने वाले एग्जाम में मध्यप्रदेश के। अब इसमें पूछा गया है कि निवाड़ी जिला जो मध्यप्रदेश के किस संभाग के अंतर्गत आता है। इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A Gwalior, option number B Chambal, option number C Sagar, option number D Rewa. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सागर। जो टीकमगढ़ जिला है उसको विभाजित करके जो निवाड़ी जिला अभी एक अक्टूबर को बावनवा जिला बनाया गया, ये जो निवाड़ी जिला है ये मध्यप्रदेश के सागर संभाग के अंतर्गत आता है। अब जो सागर संभाग है इसमें पहले पांच जिले थे, अब इसमें टोटल छह जिले हो गए हैं। उन जिलों के नाम इस प्रकार हैं: छतरपुर, सागर, पन्ना, टीकमगढ़, दमोह और निवाड़ी। ये थे most important current affair question जो इंक्लूड किए गए थे नवंबर में पार्ट वन में। Thank you very much for watching this.